इस नशा मुक्ति केंद्र को संचालित करने वाला प्रीतम नाम का युवक है। प्रीतम एक समय नशा खुरानी गिरोह का शिकार हो चुका था। प्रीतम बचपन में पढ़ने में काफ़ी तेज था। उस समय समाज के साथ साथ परिवार के लोग प्रीतम का उदाहरण अपने बच्चों को देते थे और उसके पदचिन्ह पर चलने की बात करते थे। प्रीतम पढ़ाई करने के लिए पूर्णिया से दिल्ली चला गया और वहाँ कुछ दिन रहने के बाद नशा खुरानी गिरोह का शिकार हुआ और नशा में इतना डूबता चला गया कि उससे परिवार की दूरी बढ़ती चली गई और समाज के लोग उसे कलंक मानने लगे। प्रीतम के इस हरकत को देख उसकी माँ बीमार पड़ी और अंत में माँ ने उसे प्रीतम को अपने पास बुलाया और उसे नशा छोड़ने की बात कर उसे सुधरने की बात बताई और प्रीतम की माँ की मौत हो गई। माँ की मौत के बाद प्रीतम को लगा जब उसकी माँ अब इस दुनिया में नहीं तो वह अब सुधर के क्या करेगा, लेकिन माँ के द्वारा दिए गए कसम उसे बार बार खटकते थे। अंत में प्रीतम ने अपने आप में बदलाव लाया और यह कसम खाया कि आज की युवा पीढ़ी को वह नशा से मुक्त कराने की कोशिश करेगा। पूर्णिया में प्रीतम ने नशा मुक्ति केंद्र खोला और अभी तक लगभग 200 युवाओं को नशा से मुक्त कराया है। अभी भी उसके कैंप में 40 युवा सुधर रहे हैं। इस केंद्र में समय सारणी के अनुसार सारा काम।
हे ईश्वर, आप हमें आत्म शांति दें, उन चीजों को स्वीकार करने की जिसे हम बदल नहीं सकते, हिम्मत दें उसे बदलने की जिसे हम बदल सकते हैं।
इस केंद्र में हमने कुछ ऐसे युवाओं से मुलाकात की जो अब नशा छोड़ चुके हैं। अभी हम ऐसे नशा मुक्ति केंद्र में खड़ा हैं जिसको संचालित करने वाले प्रीतम हैं। प्रीतम एक समय नशा के नशा में इतने डूब चुके थे कि उनको अपना परिवार खोना पड़ा था, दोस्त को खोना पड़ा था और जो लोग प्रीतम को अच्छे बोलते थे कल आज होके उनको बुरा बोलना शुरू कर दिए थे। आइए प्रीतम से जानने की कोशिश करते हैं। यहाँ तक कि प्रीतम को अपनी माँ को भी खोना पड़ा। माँ की मौत के बाद प्रीतम ने अपने जीवन में परिवर्तन लाया और अपना तो ज़िंदगी को सुधारा है, साथ साथ इनकी यही कोशिश रहती है कि आज की युवा पीढ़ी के बच्चे नशा की ओर नहीं जाएं, उनको बचाने की कोशिश करते हैं। आइए प्रीतम से बात करते हैं। प्रीतम जी, एक समय ऐसा था जिस समय लोग आपका बनना है, उस समय कैसा महसूस करते थे आप?
सर उस वक्त ऐसा लगता था कि मैं पता नहीं आ, मैंने ऐसा क्या गुनाह किया, मैं तो कुछ नहीं करता हूँ, सिर्फ नशा ही तो करता हूँ। तो उस वक्त सर मुझे लगता था कि नशा करना कोई अपराध नहीं है। लेकिन सर जैसे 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 मैंने हर चीज़ को खोना शुरू किया, जैसे कि मेरा करियर, मेरा हेल्थ, मेरा इज्जत, मेरा सेल्फ रिस्पेक्ट सोसाइटी में, यहाँ तक कि सर मेरे पिताजी कभी किसी सोशल फंक्शन में नहीं जाना चाहते थे, क्योंकि लोग उनसे पूछते थे, उनके मित्र उनको ताना मारते थे कि अरे तुम्हारा बेटा कहाँ है, क्या कर रहा है, मेरा बेटा तो अभी इस यूनिवर्सिटी में चला गया, ये नौकरी करने लगा, और मेरे पिताजी को शर्म आती थी। तो धीरे धीरे मुझे एहसास हुआ कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही नहीं कर रहा। और सर नशा मुक्ति केंद्र जाने के बाद मेरा हृदय परिवर्तन हुआ।
इस बीच आपने अपनी माँ को भी खोया।
जी बिल्कुल, मेरी माँ का एक ही सपना था, वो मुझे हमेशा बोलती थी कि बेटा तुम बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन जब तुम नशा करता है तो तुमसे बुरा इंसान कोई नहीं है, क्योंकि तुम उस वक्त हमको भी नहीं पहचानता है।
और हमको याद है आईजीएमएस के उस अस्पताल में जब मेरी माँ अपने अंतिम साँसें गिन रही थी तो उसने मुझे बोला था कि तुम हमको कसम दो कि मेरे मरने के बाद तुम कभी नशा नहीं करोगे। और मैं उसके उस आखिरी इच्छा को भी पूरा नहीं कर पा रहा था। रोज़ नशा करता था और मुझे ऐसा लगता था कि भगवान ने मेरी माँ को छीन लिया तो अब मैं अच्छा इंसान बन के क्या करूँगा। फिर नशा मुक्ति केंद्र जाने के बाद मुझे ये भी एहसास हुआ कि मैं अपनी माँ के आखिरी इच्छा को भी पूरा नहीं कर पा रहा था। वहीं पे मुझे जी बिल्कुल, मुझे ये खटकता था, मुझे इस बात का बहुत अफसोस होता था।
ये बात बराबर खटकता था आपको।
और शायद आज वही एक प्रेरणा है, कहीं ना कहीं से वो अगर आज मुझे देख रही होगी तो उसे बहुत खुशी होती होगी कि आज उसका बेटा अच्छा है, नशा मुक्त है, एक रिस्पॉन्सिबल इंसान बन रहा है, दूसरों की भी मदद करने की कोशिश करता हूँ सर। लेकिन मैं आशा करता हूँ कि आने वाले कुछ साल में आ, मैं कुछ ऐसा करूँ कि जिन लोगों के पास पैसे नहीं हैं उन लोगों की भी मैं ट्रीटमेंट कर सकूँ।
ये थे प्रीतम, और प्रीतम को इस चीज़ का एहसास हुआ जो माँ अपने कोख में नौ महीना कष्ट करके प्रीतम को रखी थी, प्रीतम ने अपनी माँ की अंतिम इच्छा को पूरी की। आइए कुछ ऐसे भी लोग हैं जो ठीक होकर यहाँ से निकले, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हुआ लाडला खान।
कितने साल तक आपने नशीला पदार्थ का सेवन किया?
मेरा यूजिंग टाइम था लगभग चार साल। मैं बचपन से नशा नहीं करता था। आ, स्कूल में मैं पढ़ाई करता था, वहाँ मेरा कुछ दोस्त सब बना, पीछे बैठता था स्कूल में हमेशा। वैसा जैसा मेरा दोस्त बना मैं वैसा ढलता ही गया। उन लोग को देखा, उन लोग से ही सब चीज़ सीखा। फिर मोहल्ला समाज में भी मेरे अगल बगल सब नशा करते थे, तो उन लोग को भी देखते देखते मेरा भी माइंड वैसा होता चला गया, उन लोग के तरह मैं ढलता चला गया। मैंने सोचा हाँ, पढ़ाई से अच्छा एक बार किसी के थ्रू मैंने पी लिया तो फिर हमको सब चीज़ में मज़ा आने लगा।
मतलब पढ़ाई से अच्छा नशा लगने लगा।
ठीक है, सोचा शौक के थ्रू पीऊँगा कभी कदाल ये वो, फिर कब मेरा डिपेंडेंसी चला गया उसमें हमको पता ही नहीं चला। एक टाइम ऐसा आया कि मेरा शौक मेरा आदत बन गया, फिर मजबूरी बन गया, और नशा के बिना हम रह ही नहीं सकते थे एक दिन भी नहीं।
पैसा कहाँ से लाते थे
पैसा स्टार्टिंग में तो घर से लेते थे हम पैसा, फिर जब मेरा एडिक्शन ज़्यादा बढ़ता गया, मैं डीप डाउन चलता गया उसमें, तो फिर पैसा का क्राइसिस होने लगा। तो कभी घर पे चोरी, कभी दीदी का कुछ सामान चोरी कर लिए, कभी मोहल्ला समाज में, कभी रोड क्राइम कर लिए, सारा चीज़ कुछ भी मतलब कोई भी मुझे बोल देता था ना ये काम करो तुमको नशा देंगे, तो मैं वो कर देता था।
आपका?
जी मेरा नाम आयुष आनंद।
उम्र कितनी है आपकी?
मेरी उम्र उन्नीस साल है।
कितने साल से आप नशीले पदार्थ का सेवन कर रहे हैं?
मैं सात साल से नशे का इस्तेमाल कर रहा था।
कर रहा था, अभी नहीं कर रहा है।
हाँ। अभी नहीं कर रहे हैं, अभी हम नशा मुक्त हैं। तो
काफ़ी खुशी मिलती होगी नशा छोड़ने के बाद कि नशा करते थे उसमें अच्छा लगता था।
जब नशा करते थे, जब शुरू में नशा करना स्टार्ट किए तो बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि वैसा फीलिंग कहीं और नहीं मिलता था। शुरू शुरू में बहुत अच्छा लगता है कि हाँ यही दुनिया, लेकिन धीरे धीरे जब उस दलदल में फंसते चले गए तो दूर होते चले गए, समाज में इमेज ख़राब होते चले गया, तब पता लगने लगा था कि हाँ ये रास्ता सही नहीं।
परिवार परिवार दूर होते जाता
लेकिन आज जब नशा मुक्त हैं तो पता चलता है खुद में कि हाँ कुछ अच्छा कर रहे हैं, अपने घर वालों के लिए कुछ कर पा रहे हैं, अपने समाज वालों के लिए कुछ करने का सोच।
आप भी प्रीतम के भाई हुए, आप भी इस स्थिति में डूब चुके थे, नशा में डूब चुके थे।
जी। जी जी।
निकलने के बाद और जिस समय आप गए थे उस समय कैसा एहसास है?
जब सर हम नशा में थे तो एक समय ऐसा आया मेरे लाइफ में कि मतलब जो माँ हमको पैदा की है वो भी मेरे मरने का दुआ मांगने लगी। मतलब मेरा ऐसा स्थिति हो गया था, हम इतना नीचे गिर गए थे कि मेरी माँ भी मतलब बोलती थी कि इससे बढ़िया तुम मर ही जाओ, तुम क्यों पैदा ले लिया, इससे बढ़िया एक लड़की हमको पैदा हो जाती, तुम्हारा तुम्हारे पैदा होने से कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
आपने जॉब भी किया नगर निगम में, वो भी वो भी छोड़ना पड़ा।
जी हम भागलपुर नगर निगम में भी जॉब किए, लेकिन वो भी नशा के वजह से हमको छोड़ना पड़ा, क्योंकि हमको मेरा उसमें ध्यान ही नहीं रहता था। हम ऑफिस जाते थे दस बजे, ग्यारह बजे तक, फिर ग्यारह बजे निकल जाते थे।
ध्यान ध्यान था कि कहाँ पे आपको सामान मिलेगा, नशा का सामान मिलेगा।
जी सामान मतलब बगल में ही करने लगते थे, वहाँ का जो सीनियर स्टाफ लोग था उसके साथ में ही करने लगते थे। तभी हमको कुछ अंदाज ही नहीं था कि इस वजह से मेरा रेपुटेशन ऑफिस में ख़राब हो रहा है। धीरे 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 भी नशा भी के वजह से छूट गया ऑफिस भी।
साफ तौर पर देखा जा सकता है कि आज के युवा पीढ़ी नशा में किस तरह डूब जाते हैं, अपने माता पिता तक को छोड़ देते हैं, साथ ही साथ समाज में उनकी कोई भी इज्जत नहीं रहती है। अभय कुमार सिन्हा, ETV Bharat, पूर्णिया।